नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको T1 tunnel का अपडेट देने वाला हूँ। बहुत ज़्यादा कमेंट आया लोगों का, लेकिन मैं डाटा नहीं कलेक्ट कर पा रहा था, इस वजह से मैं अपडेट नहीं दे पा रहा था। वहाँ के कुछ इंजीनियर से हमारी बात हुई है, उसके बिहाफ पे कुछ फ़ोटो के हेल्प से मैं आपको प्रोग्रेस बताऊँगा। और ये आपको पता ही होगा पहले से भी कि ये टनल जो है तीन मीटर का, सॉरी तीन किलोमीटर का टोटल है। अच्छा, मैं वीडियो को शुरू करें, कुछ इंपॉर्टेंट बातें कर लेते हैं। भाई आपको वीडियो में दिख रहा होगा नॉन सब्सक्राइब्ड अप्रॉक्सीमेटली 93% लगभग और सब्सक्राइब 6%, यानी इसका मतलब ये है कि जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए हैं उनके द्वारा जो व्यूज आ रहा है वो केवल 6% लगभग है। लेकिन जो लोग चैनल को मेरे सब्सक्राइब नहीं किए उनके द्वारा जो व्यूज आ रहे हैं वो 93% है। तो मैं व्यूज के लिए बहुत शिकायत नहीं करूँगा कि व्यूज कम आ रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है लेकिन ठीक ही है आ रहे हैं। बट ये कहना ज़रूरी है, मैं बताना चाहता हूँ कि जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं उनसे व्यूज इतने आ रहे हैं, तक मतलब ये है कि लोग वीडियो हमारे देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। तो अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है और कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो अच्छे लग रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ना। सब्सक्राइब करने का तो कोई पैसा लगता नहीं है। ये लगातार मैं पिछले भी वीडियो में बताया, अभी बता रहा हूँ। एक्चुअली ये बताना बहुत ज़रूरी है। अगर सब्सक्राइब नहीं करेंगे, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ेंगे, तो फिर हम इतने मेहनत करके क्या करेंगे, कंटेंट जुटाना और इस तरह से अपडेट देना। बाकी लोगों की तरह तो है नहीं कि ट्रेन दिखाया राजधानी का अपडेट दे रहे हैं बुलेट ट्रेन का, ट्रेन दिखाया बुलेट ट्रेन का अपडेट दे रहे हैं USBRL project का, तो वो उस तरह से तो मैं नहीं बना रहा हूँ। मैं एग्जैक्ट फैक्ट पे बात करता हूँ। तो जिसको अच्छा लगे तो चैनल को फॉलो करें और अगर वीडियो आप देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए आइए मैं अब वीडियो को शुरू करता हूँ। मेन जो बातें डिस्कस करना उस पर बात करेंगे हम। तो यह जो टनल है पूरा तीन किलोमीटर इसकी लंबाई है और इस पूरे टनल में केवल 300 मीटर ऐसे हैं जिसमें लाइनिंग का काम बाकी है। तो लाइनिंग का काम करने से पहले बॉटम में इसमें एक्सकेवेशन होता है जिसको बेंचिंग बोला जाता है। उसको मैं अभी डाई जो फ़ोटो के मदद से जो पिक हमने लिया है साइड का यहाँ का, उसमें मैं आपको मदद उसके मदद से आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो मेन चीज़ वही है, जो काम जो बेंचिंग का काम है नीचे उसमें बहुत समय लग रहा है। एक्चुअली उसमें लगभग तीन मीटर का जो बेंचिंग है और उसको तीन मीटर खोद के उसमें रिब लगाना, शॉर्टकट करना, कंक्रीट करना, ये सब लगभग छः सात दिन लग जाते हैं। तो लगभग डेढ़ सौ मीटर अभी वहाँ बचा हुआ है। तो डेढ़ सौ मीटर के हिसाब से अगर इस हिसाब से जो स्पीड चले लगभग छः महीना यही लग जाएगा। हो सकता है काम आगे थोड़ी स्पीड हो, कहीं पे कोई पैच अच्छा मिल जाए तो फास्ट काम हो, चूँकि ये बहुत दुर्लभ एरिया है, बहुत पुअर रॉक क्लास है। यहाँ पे जो मेन काम अभी बचा हुआ है 300 मीटर में लाइनिंग का काम बचा हुआ है। तो लेकिन लाइनिंग का काम अभी स्टार्ट नहीं हो पाया है। लाइनिंग का मतलब ये हो गया कि जो टनल है, टनल में जो कंक्रीट करते हैं, ठीक है। तो कंक्रीट का काम अभी इसमें इसलिए बचा हुआ है कि इसमें जो है काम क्या हो रहा है अभी इस 300 मीटर में। इसे आपको यहाँ सामने देखिए वीडियो में, यहाँ पे ये ठीक है, ये ये आपको रिब दिख रहे होंगे, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये रिब इसको बोला जाता है। रिब का मतलब हो गया कुछ ये इस तरह से लगे हुए हैं। ये जो है यहाँ पे इस टाइप के ऐसे यहाँ से रिब लगे हुए हैं, ठीक है। तो ये ऊपर ऐसे यहाँ पे ये लग चुके हैं, ये पोर्शन लगा हुआ आपको ऑलरेडी, ठीक है। और जो यहाँ पे काम बचा हुआ है, थोड़ा मैं कलर चेंज करके आपको बताता हूँ। यहाँ पे ये जो रिब है ना, ये ऐसे कनेक्ट होगा, एक मिनट, यहाँ पे देखिए ये जो रिब है यहाँ तक लगे हुए थे, अब यहाँ से बॉटम में भी ऐसे कनेक्ट होना है, ठीक है। मैं चीज़ें इस तरह से बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जो टेक्निकल होगा यानी सिविल इंजीनियर और ये सब होगा उनको तो समझ में आएगा, लेकिन कोई अगर जनरल पर्सन भी दिख रहा है तो उसको भी पूरा वीडियो देख के आइडिया लगना चाहिए काम क्या बचा है, इसलिए मैं थोड़ा उस तरह से भी सिंपल करके भी बताने की कोशिश करूँगा, तो ध्यान दीजिएगा। तो ये पूरा एक तरह से अभी देखिए पूरा ये रिंग बन गया, ठीक है। ग्रीन कलर का ऊपर में जो ऑलरेडी लग चुका है, जो आपको पिंक कलर का नीचे दिख रहा है ये लगना बाकी है। इसको लगने के लिए भाई लोग यहाँ पे अभी क्या करना है कि ये जो इस तरह से ये जो पोर्शन है, ये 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 जो मैं अब सेट कर रहा हूँ ये पोर्शन, इसको बोला जाता है टनल के भाषा में, इस पूरे पोर्शन को बेंचिंग बोला जाता है, और जितना ऊपर का ग्रीन कलर का पोर्शन है इसको हेडिंग बोला जाता है। तो ये जो बेंचिंग है यानी नीचे का ये जो बॉटम का जो मैंने येलो कलर से पीले कलर से सेट कर दिया है, मार्क कर दिया है, ये पूरे पोर्शन में खुदाई बाकी है, इसी को टेक्निकल भाषा में टनल बेंचिंग बोला जाता है। ये पूरा खुदाई यहाँ पे होना है। इसको होने के बाद जो पिंक कलर की लाइन दिख रही है इस तरह से ग्रीन कलर के रिब से इसको जोड़ दिया जाएगा। जोड़ने के बाद यहाँ पे कंक्रीट को अगर साधारण भाषा में बोलें, जिसको शॉर्टकट टेक्निकल भाषा में बोला जाता है, लेकिन जनरल भाषा में अगर बोलें तो उसको बोला जाता है कि कंक्रीट का स्प्रे किया जाता है। इसी जब यहाँ रिब लगा दिया जाएगा नीचे, ठीक है, जब यहाँ पे नीचे रिब ऐसे लगा दिया जाएगा तो फिर क्या किया जाएगा, यहाँ पे वायर में बिछा दिया। वायर में कैसा होता है, वो इस तरह से ऐसे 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 ये वायर मेश होता है, ऐसे लगा के पूरा इसको यहाँ पे बिछा के उसको शॉर्टकट किया जाता है, या सिंपल भाषा में बोले कंक्रीट का छिड़काव होता है। उसके बाद बॉटम में स्लैब कास्टिंग होगा। स्लैब कास्टिंग के बाद अब बताता हूँ मैं आपको, स्लैब कास्टिंग के बाद जो है यहाँ से ऐसे मतलब एक तरह से अलोंग द टनल ऐसे यहाँ पे कीकर का काम होता है, ठीक है। कीकर का काम होगा, मतलब कीकर बनने के बाद फिर लाइनिंग का काम होता है, ठीक है।
तो ये जो पोर्शन है, ये बेंचिंग की जो हम बात कर रहे हैं, जो ओवरऑल हम बेंचिंग की बात कर रहे हैं कि जो बेंचिंग बाकी है, जिसकी मैं अभी ये पोर्शन का मैं जो बात कर रहा था कि भाई ये है, ये ये बेंचिंग ये बेंचिंग जो बाकी है फ्रेंड, ये एक्चुअली चूँकि क्या है कि ये बहुत ही दुर्लभ एरिया है, बहुत ही कमज़ोर पहाड़ी एरिया है, पुअर रॉक क्लास है, ठीक है, जिसकी वजह से ये बहुत बचा के करना पड़ता है। ऐसा नहीं कि एक दिन में दो मीटर, चार मीटर, पाँच मीटर या आठ दस मीटर एक दिन में ऐसे बॉटम खोद दिया और रिब लगा दिया, जोड़ दिया, नहीं, इसको बहुत ही बारीकी से करना पड़ता है। जो वहाँ के लोगों से मेरा बात हुआ है वो बोलते हैं कि ये दो तीन मीटर करने में, मतलब दो तीन मीटर का खुदाई करना, फिर ये लोहे वाला रिब लगाना, फिर वायर में बिछा के शॉर्टकट करना, ये सारी चीज़ें और स्लैब कास्टिंग करना, ये सारी चीज़ें दो से तीन मीटर करने में कम से कम एक हफ्ते लग जाते हैं। तो मैं बताऊं कि मैं अभी आपसे बोल रहा था कि 300 मीटर बचा हुआ है ऐसे काम के लिए, ठीक है। उसके बाद लाइनिंग तो जब तक ये 300 मीटर का इस तरह से रिब लग के बॉटम वगैरह पूरा मेंटेन नहीं हो जाए, कंक्रीट रॉक उसका कीकर कास्ट नहीं हो जाएगा, तब तक लाइनिंग नहीं शुरू होगी। क्योंकि एक तो वन वे रास्ता है, दो काम एक साथ हो नहीं सकता है। दूसरी बात क्या है कि बहुत प्रॉब्लम है, रॉक क्लास ख़राब होने की वजह से बड़ी वहाँ पे सावधानी बरतनी पड़ती है। तो इस तरह से वहाँ पे 300 मीटर में लगभग 150 मीटर का अभी ये बेंचिंग बाकी है, बॉटम एक्सकेवेशन की जो हम बात कर रहे हैं। तो अब अगर एक हफ्ते में तीन मीटर हो रहा है तो डेढ़ सौ मीटर का मतलब ये हो गया कि कम से कम जो है अभी ये आप अगर ऐसे कैलकुलेशन, एक रफली कैलकुलेशन कर लो तो कम से कम पचास जो है आ, आप डेढ़ सौ डिवाइड बाई तीन कर दो तो पचास आया, तो यानी पचास इंटू सेवन कर दिया तो तीन सौ पचास, यानी तो इस हिसाब से जो है अभी सात पाँच पैंतीस, ठीक है। तो अगर ये कैलकुलेशन किया जाए तो लगभग लगभग जो है आपका सिक्स मंथ का ऐसे कैलकुलेशन आ रहा है कि सिक्स मंथ इसी को करने में लग जाएगा। हो सकता है कि वहाँ पे कुछ और टेक्निक अप्लाई किया जाए, या हो सकता है कि एक बार जो है जब ये बेंचिंग कंप्लीट हो जाएगा तो हो सकता है दो गैंट्रियाँ, मतलब दोनों तरफ से यहाँ पे उस 300 मीटर की लाइनिंग दोनों तरफ से स्टार्ट कर दिया जाए। वो लाइनिंग फास्ट हो सकता है, लेकिन ये बेंचिंग अभी बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं किया जा सकता है। तो ये वहाँ का जो एक्चुअल कंडीशन मैं बता रहा हूँ, वहाँ के लोगों से मैंने थोड़ा सा, बहुत सारे लोगों का कमेंट आ रहा था टी वन का अपडेट बताओ, टी वन का अपडेट बताओ, तो टी वन का अपडेट कहीं पे है नहीं। लोगों से बात करके मैं कुछ फ़ोटोग्राफ की मदद से, ये फ़ोटोग्राफ वहीं का है, कहीं का बाहर का फ़ोटोग्राफ नहीं है। इस फ़ोटोग्राफ के हेल्प से मैं आपको थोड़ा चीज़ें क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ क्या वहाँ पे होना है, ठीक है। तो ये एक्चुअल वहाँ का अभी इतने समय प्रोग्रेस है और जो वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा है वो बेंचिंग का काम ही चल रहा है।
ठीक है, तो यहाँ पे यही अभी लेटेस्ट वर्क चल रहा है, यही Latest Update है और ये एकदम फैक्ट डाटा है। अगर किसी के जानने वाला वहाँ होगा तो वो पूछ के पता कर सकता है, एकदम फैक्ट डाटा है। तो I hope आपको कंटेंट अच्छा लगा हो। कंटेंट अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। भाई वीडियो देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करो, अदरवाइज़ इतना हार्ड वर्क करने से कोई फ़ायदा नहीं, इतना मेहनत करने से कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि अगर व्यूज ही नहीं आएंगे और सब्सक्राइबर ही नहीं आएंगे तो क्या फ़ायदा कंटेंट बनाने से। कोई मुझे फेस वैल्यू तो चाहिए नहीं कि मैं फेस दिखा रहा हूँ तो फेस वैल्यू मेरा बन रहा है, ठीक है। और ये दूसरे साइड का व्यू है कटरा साइड से, जिधर टनल का लाइनिंग अभी हुआ है, मैं बोल रहा हूँ कुछ लाइनिंग हुआ है, केवल 300 बाकी है। तो दूसरे साइड का व्यू आपको पीछे दिख रहा था और ये ट्रैक जो आपको दिख रहा है ट्रैक, ये कटरा साइड से है। Okay, thank you for watching.